नमस्कार आप देख रही हैं BDF News आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे शैतान के बारे में बताने जा रहे हैं जैसे दिल्ली की नरेला पोलिस ने गिरफ्तार किया इस शैतान का अपराद इतना जगरन है कि अगर आप सुनेंगे तो आप भी इसे एक शैतान और वहशी ही कहेंगे दरसल इस शैतान ने अपने सातियों के साथ मिलकर एक 14 साल की लड़की का गैंगरेप किया और जब इससे भी इसका मन नहीं भरा तो उस लड़की की गला दबा कर हत्या कर दिया और शब को दुकान में बंद कर फरार हो गया कहा जाता है कि जब अपने ही रिष्टों का कतल करने लगे तो लोग किस पर भरोसा करेंगे दिल्ली की नरेला की ये घटना जग जोर देने वाली है जहाँ पर अपनोंने रिष्टों के मर्यादा का गला गोर दिया दरसल दिल्ली के नरेला में एक बंद दुकान में 14 साल की नावालिक लड़की का शव मिला ये लड़की पिछले एक हपते से लापता थी परिवार वालों ने काफ़ी तलाश की लेकिन लड़की कहीं नहीं मिली इसके बाद उन्होंने गुमशुद्की का रेपोर्ट पुलीस में दर्ज कराया पुलीस ने जान शुरू की और उसके बाद जो सामने आया वो वाकई में बहुत ही डरावना था दरसल लड़की एक हपते पहले पास के दुकान पर समान लेने गई थी इसके बाद से वो लापता हो गई 19 फरवरी को दुकान से बद्बू आ रहे थी इसके बाद आसपास के लोगों ने पुलीस को इसके जानकारी थी जब पुलीस मौके पर पहुंची दुकान का शटर तोड़ा गया तो हकीकत सामने आई दुकान में लड़की का शब शर्त विशत हालत में पड़ा हुआ था इसके बाद पुलीस ने मामले की गहराई से परताल की तो वारदात को अंजब देने वाल आरोपी पुलीस के हद्दे चड़ा जबके दूसरा आरोपी फरार चल रहा है गिरफतार आरोपी का नाम सचिन है और उसने बताया कि उस दिन उसने बच्ची को मिलने के लिए बुलाया था इस दौरान दोनों ने मिलकर रेप किया दूसरा आरोपी सुनील जिसका नाम है वो फरार है पुलिस ने बताया कि दोनों आरोपी लड़की के जानने वाले हैं और यूपी के हरदोई के रहने वाले हैं फिलाल पुलिस इन अपराधियों की तलाश कर रही लेकिन ऐसी घटना सामने आने के बाद अंदर से इंसान हील जाता है खेर देखना आयम होगा कि दूसरा शैतान कब तक पुलिस के गिरफ में आता है वैसे ऐसे लोगों को ऐसी सजा मिलने चाहिए कि एक इतिहास बन जाए ताकि कोई भी गंदी मानसिक्ता का शिकार वहशी ऐसी वारदात करने से पहले कम से कम सौ बार सोतरे आपका इन अपराधियों को लेकर क्या कहना है नेचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा खबर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल आइकन का बटन दबाईए बीडियाप नियूज की खबरे सबसे पहले देखते के लिए